चलिए शरद सर, जो अगला काउंटर है वो है PNB Housing फाइनेंस का, जहां पर हमने देखा कि Morgan Stanley की तरफ से करीब 1.27 करोड़ शेयर खरीदे गए कल, और साथ ही दो और फंड हाउसेस ने PNB Housing में स्टेक खरीदे। जो टोटल ट्रांजैक्शन वैल्यू जो हो रही है यहाँ पर वो करीब सोलह सौ पैंसठ करोड़ की हो रही है। ऐसे में सर कल PNB Housing में हमें गिरावट देखने को मिली, टॉप लूजर्स की लिस्ट में ये शामिल था। आज किस तरीके से इसमें आप मूव एक्सपेक्ट कर रहे हैं और क्या करना है सर यहाँ से?
जी तो देखिए, बहुत आराम से चलने वाला काउंटर है। अब आप 23 सितंबर के बाद से देखिए लगातार कंसोलिडेट कर रहा है, ऊपर की तरफ एक रेजिस्टेंस इसके अंदर बना हुआ है। 1020 का रिजल्ट बहुत अच्छे आए थे। PNB Housing, Can Fin Home, Home First, सबके रिजल्ट बहुत अच्छे आए थे। लगातार देखिए हम लोग को शो में डिस्कस करते रहे कि हाउसिंग फाइनेंस में सिलेक्टिव काउंटर के रिजल्ट बेहतरीन आए। तो बिल्कुल सर, जैसे ही देखिएगा बेस है आठ सौ पैंसठ रुपए का, कई बार पहले भी स्टॉक का जिक्र मैंने किया है, पोर्टफोलियो में रखिए इसको अपने। आठ सौ पैंसठ के पास एक अच्छा बेस है, वहीं पे स्टॉप लॉस डालिए, वो डिमांड जोन है, उसके नीचे किसके तभी बेचिए, या आपको ग्यारह सौ सत्तर का भाव कम से कम करंट भाव से आप दिखाएं, अच्छा खासा अठारह बीस परसेंट का अपसाइड है। ग्यारह सौ सत्तर का भाव आपको दिखाएगा, जैसे ही बाजार थोड़ा सस्टेन करेगा आपको एक बड़ा मूव इसके अंदर आता हुआ दिखाई देगा।